Hello everyone, welcome back my channel education point Adda. जैसा कि आप जानते हैं कि class 10 और क्लास 12 का रिजल्ट अनाउंस हो चुका है cbse वालों का, और काफ़ी बच्चों में उत्साह की लहर है कि अपना परसेंटेज किस तरह से जानें। तो देखिए, how to calculate percentage in class 10th, यानी कि class 10 में किस तरह से अपना परसेंटेज वो निकाल सकते हैं। कि I hope आप लोग सब लोग पास हो गए होंगे काफ़ी अच्छे नंबरों से। तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप अपना परसेंटेज निकाल सकते हैं इस वीडियो की मदद से। तो देखिए किस तरह से ये परसेंटेज निकालते हैं class 10th वाले। तो देखिए class 10 में अगर आपके परसेंटेज कुछ कम भी आते हैं तो कोई बात नहीं, क्योंकि class 10 डिसाइड नहीं करता है कि आपके कैरियर में आप क्या बनना चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं। तो देखिए आपका कोई जो स्ट्रीम लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं, बस परसेंटेज का कोई इशू नहीं होता है। बट ये आप याद रखिए कि आपके परसेंटेज अच्छे आने चाहिए बस। अब देखिए कैसे निकालते हैं, how to calculate percentage in class 10। Best of 5 subject कौन-कौन से होते हैं वो मैं आपको बता दूं। तो देखिए सबसे पहले आप best of 5 subject कौन से होते हैं। देखिए इसमें आपका लैंग्वेज जो सब्जेक्ट होते हैं, जैसे इंग्लिश हुआ, ये आपका कंपलसरी मार्क्स होता है कि आपके मार्क्स कम आए या ज़्यादा आए, इसको ज़रूर ही ज़रूर ही लेना है। यानी कि इंग्लिश जो होता है, जो आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट है वो कंपलसरी है और प्लस एनी 4 सब्जेक्ट आपके हो सकते हैं। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से जो लैंग्वेज सब्जेक्ट होते हैं वो आपको इंक्लूड होना होगा, उसके आपके मार्क्स ज़रूर इंक्लूड हो गए। जैसे कि आप इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज सब्जेक्ट होते हैं तो उनके मार्क्स ज़रूर लेंगे, चाहे वो भले ही नंबर कम क्यों ना हो। ठीक, तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए इंग्लिश कंपलसरी है आपके मार्क्स के लिए। तो देखिए लैंग्वेज जो सब्जेक्ट होते हैं वो आपके बिल्कुल कंपलसरी होते हैं, उनको ज़रूर ही लिया जाता है। ठीक, तो अब देखिए जैसे मैं आपके साथ एक रिजल्ट एनालाइज कर रहा हूँ। तो देखिए इंग्लिश में मार्क्स आए हैं आप इसके 67, मैथ्स में है 70, साइंस में है 65, एसएसटी में है 74 और हिंदी में है 78। और संस्कृत ऑप्शनल जो सब्जेक्ट होते हैं जिसमें बच्चों ने लिया होगा उनके लिए बहुत ही अपॉर्चुनिटी होती है संस्कृत, आईटी और सीएस, यानी कि मार्क्स आए 85। तो देखिए इन जो 6 सब्जेक्ट हैं इसमें आपको कौन सा बेस्ट 5 नंबर लेना होता है मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो देखिए जो लैंग्वेज सब्जेक्ट होते हैं उनको ज़रूर ही ज़रूर लिया जाता है। तो जो लैंग्वेज सब्जेक्ट में कौन-कौन से आते हैं, इंग्लिश आता है और हिंदी आता है। आप ये बात याद रख लीजिएगा कि हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज सब्जेक्ट होते हैं उनके मार्क्स ज़रूर ही इंक्लूड होंगे।
याद रखिए भले कम क्यों ना हो, उनके मार्क्स जरूर ही लिए जाएंगे। तो देखिए इन पहले जो पांच सब्जेक्ट हैं उनको देख लीजिए पहले। देखिए इंग्लिश में है सिक्सटी सेवन, मैथ्स में सत्तर, साइंस में सिक्सटी फाइव, एस एस टी में सेवेंटी फोर और हिंदी में सेवेंटी एट। और ऑप्शनल जो सब्जेक्ट था यानी कि संस्कृत, आईटी और सीएस, इसमें आए एटी फाइव। तो देखिए इंग्लिश का मार्क्स मैं आपको रिजल्ट बता के बता रहा हूँ। देखिए इंग्लिश का मार्क्स मैंने लिखा, ठीक, सेवन सिक्सटी सेवन, जो देखिए इंग्लिश का मार्क्स सिक्सटी सेवन था, मैथ का सेवेंटी। अब देखिए साइंस का मार्क्स सबसे कम आए हैं। देखिए साइंस के मार्क्स सबसे कम आए हैं तो मैं इसको नहीं ले रहा हूँ साइंस के मार्क्स को, तो सिक्सटी फाइव मैंने हटा दिया है। तो सिक्सटी फाइव के बाद आया seventy four, seventy four S S T में आए थे, मैंने लिख दिए। फिर हिंदी में थे सेवेंटी एट लिख दिए, और एट्टी फाइव किस में है, संस्कृत, आई टी और सी एस का, ठीक। तो मैंने इसको ऐड कर लिया। देखिए मैंने आपके सामने मैं ऐड करा तो कितना है थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर, ये टोटल आया आपके। आपको समझ में आ गया होगा मैंने किस तरह से लिया है, यानी कि साइंस के मार्क्स इसमें कम आए थे, ठीक। तो साइंस के मार्क्स सबसे कम आए थे सिक्सटी फाइव, ठीक, उसको मैंने हटा दिया। तो फाइव सब्जेक्ट मुझे लेने थे जो आपके बेस्ट थे, तो मैंने ले लिए। इंग्लिश ले लिया, मैथ ले लिया, साइंस को हटा दिया, एस एस टी ले लिया, हिंदी ले लिया और संस्कृत, आई टी, सी एस को जो आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट था उसको ले लिया, ठीक। आपके पांच सब्जेक्ट हो गए, तो पांच सब्जेक्ट की टोटलिंग कितनी आ गई, थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर। आपको परसेंटेज निकालना है तो थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर को आप ऊपर लिख दीजिएगा, फिर उसको डिवाइड कीजिएगा फाइव हंड्रेड से, मल्टीप्लाई कर दीजिएगा हंड्रेड से, यानी कि फाइव हंड्रेड से डिवाइड करना है और हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है, तो आपका परसेंटेज आ गया सेवेंटी फोर पॉइंट एट परसेंट। इस तरह से आपका परसेंटेज निकल जाएगा। जो भी स्टूडेंट देख रहे हो ये वीडियो को, ज़रूर ही ज़रूर अपना ही परसेंटेज निकालना सीख लें, तो जाके अपना परसेंटेज निकाल लीजिए। कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन पे लिखिएगा, मैं उसका परसेंटेज आपको निकाल के बता दूंगा। अपने सब्जेक्ट लिख दीजिएगा, मैं आपको उसका परसेंटेज निकाल के बता दूंगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ वो यार कि किस तरह से आपको जो लैंग्वेज सब्जेक्ट होते हैं उनको ज़रूर लिखना है। जैसे लैंग्वेज सब्जेक्ट है आपका इंग्लिश और हिंदी, ये आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट होता है, इसको इंक्लूड जरूर ही करा जाता है। बाकी जो आपके तीन सब्जेक्ट हैं इसमें से आपके मार्क्स जो कम आते हैं उसको आप हटा सकते हैं। तो देखिए साइंस का मार्क्स कम आया था, मैंने इसको हटा दिया। तो हमारे जो फाइव रिजल्ट हो जाएंगे, टॉप फाइव सब्जेक्ट के रिजल्ट हैं वो आपके सामने sixty seven, seventy, seventy four, seventy eight और एट्टी फाइव, टोटलिंग होती है थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर। और परसेंटेज कैसे निकालते हैं, थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर को डिवाइड करते हैं फाइव हंड्रेड से और मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड से, आपका परसेंटेज निकल के आता है सेवेंटी फोर पॉइंट एट परसेंट। इस तरह से ये आपका रिजल्ट का परसेंटेज निकल आएगा। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी, तो आप जरूर ही जरूर कैलकुलेट कर लीजिएगा। आई होप सब लोग आप लोग पास हो गएंगे और हमारे चैनल के साथ बने रहिए। ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और क्लास ट्वेल्थ वाले वो तो अपना जानते ही हैं किस तरह से निकालते हैं, क्योंकि उन्होंने class 10th में सीख लिया था परसेंटेज निकालना। ठीक, थैंक यू सो मच। मिलते हैं फिर नए वीडियो में। आपके लिए आपका दिन शुभ हो और मंगलमय हो। आई होप आप लोग सब लोग पास हो गए होंगे और आपका स्वागत है आपके इलेवेंथ में। तो प्लीज़ स्टार्ट कीजिए अपनी पढ़ाई और लग जाइए, मेहनत कीजिए। जो जिन बच्चों के नंबर कम भी आए होंगे तो कोई डजेंट मैटर, class 10 आपके लिए बहुत ही ज़्यादा पहली सीढ़ी थी, बस ही आप तैयारी हो जा रही है। देखिए इस तरह से पेपर आता था, तो आप नेक्स्ट ईयर यानी कि जो आपका ट्वेल्थ होने वाला उसको आप बेटर से बेटर करके दिखाइए। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में। थैंक यू सो मच। बने रहिए हमारे चैनल educationpointadda के साथ।